एक लिखा था कि अपनी अधूरी कहानी का दूसरा पार्ट लिख रहा हूँ मैं कैसे समाला है कुद को तेरे जाने के बाद हर अन दिनो रातों को ठीक से मैं सोता नहीं था तुझे याद करने के लाबा कोई और काम नहीं था गल्ती मेरी थी जो मैंने तेरा इंतजार किया हाँ मैं एक रार करता हूँ मैंने एक पत्थर से प्यार किया धीरे धीरे से मुझे अब हुस आने लगा है उसके लौटाने का वहम अब जाने लगा है रातों को नीदें अब जल्दी आने लगी है साइद उसकी यादें अब कमाने लगी है ऐसा नहीं है कि तेरी अब चाहत नहीं है चाहत तो है पर तुझे पाने की नहीं है मुझे छोड़ने का अफसोस एक दिन मनाएगी तू ये जो कुछ खास पर नजमे पढ़ रहा है ये मेरा दिवाना था अपनी सहिलियों को एक दिन बताएगी तो गुना इतने है तेरे जिसकी कोई माफी नहीं है अभी तो बहुत कुछ लिख़ू हुआ तारीफ में तेरी इतना काफी नहीं है एक लिखा था कि आज नम हैंखें तो क्या हुआ कल मैं भी मुस्कुराओंगा तेरे छोड़ कर जाने का आखिर मैं अफसोस कब तक मनाओंगा आएगी तेरे दर्वाजे पर बारात किसी गेर की आएगी तेरे दर्वाजे पर बारात किसी गेर की मैं भी तो दर्वाजे पर किसी के अपनी बारात लेकर जाओंगा और फरक नहीं पड़ता मुझे किसी के दिल दुखाने से जिन्दगी खतम थोड़ी हो जाती है किसी के चले जाने से तु बुलाए या ना बुलाए मुझे अपनी शादी में पर मैं तुझे जरूर बुलाओंगा तु बुलाए या ना बुलाए मुझे अपनी शादी में पर मैं तुझे जरूर बुलाओंगा आएगी तु जो गुल्दस्ता लेकर वसली की रात विस्तर पर उसी के फूल सजाओंगा आज नम्हें आखें तो क्या हुआ कल मैं भी मुस्क्राओंगा तेरे छोड़ कर जाने का आखेर मैं अफसोस कब तक मनाओंगा बुबद अनवाद मरता था पलपल जिसके लिए उसको उसी की वासा में समझाओंगा तूटे सपनों का गला दवाकर तेरे ही शपनों के महल में अपने सपनों की लास दफनाओंगा आज नम है आखें तो क्या हुआ कल मैं भी मुस्क्राओंगा तेरे छोड़ कर जाने का आखेर मैं अफसोस कब तक मनाओंगा खुबद नवाद